नमस्कार दोस्तों, ambey services चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है वो टाटा में कुछ नए प्लान को लेकर के हलचल चल रही है, जिसमें आपको मोबाइल एटीएम भी बताया जाएगा और आप एटीएम जो है मोबाइल एटीएम भी लगा सकते हैं। और मोबाइल एटीएम काफ़ी लोगों को जानकारी होगी, बट कुछ लोगों को जानकारी नहीं होगी, जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि मोबाइल एटीएम होता क्या है और कैसे लगाया जाता है और कैसे इंस्टॉल किया जाता है। तो आ, हमारी वीडियो कृपया लाइक और सब्सक्राइब जरूर किया करें। चैनल को सब्सक्राइब आप लोग करते नहीं हैं, मेरा रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगली जो वीडियो होगी वो हमारी अगली वीडियो आ, इंडिया वन एटीएम पे बनेगी, जिसमें आपको इंडिया वन के प्लान के बारे में मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं फिनिश करता हूं tata indicash के एटीएम के फ्रेंचाइजी के बारे में, जिसमें आ, आप फोटो में देख ही रहे होंगे कि एक वैन है। इस वैन में एटीएम इंस्टॉल होता है और एटीएम कहीं भी किसी भी लोकेशन पे ये गाड़ी लगा करके ट्रांजैक्शन किया जाता है। तो जैसे आपको लगे कि आ, मुझे मोबाइल एटीएम चाहिए तो आपको इतनी बड़ी गाड़ी लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत महंगी पड़ जाएगी आपको, आपके इन्वेस्टमेंट से कहीं ज़्यादा ये महंगा पड़ जाएगा। तो मोबाइल एटीएम स्टार्टिंग करने के प्लान में है टाटा, बट मे बी ना भी करे, फिफ्टी फिफ्टी चांस है करे ना भी करे, क्योंकि ये बहुत कॉस्टली हो जाता है। आपको इसमें गाड़ी खरीदनी पड़ती है तो वो थोड़ा सा महंगा पड़ता है। ई रिक्शा पे आप जो है इंस्टॉल करा सकते हैं आ, मोबाइल एटीएम को, लेकिन सारी जिम्मेदारी आप ही की होगी एटीएम ओटीएम का, कि एटीएम उनका सेफ रहना चाहिए, आ, मशीन वगैरह सेफ रहनी चाहिए, वो जिम्मेदारी आप ही की रहेगी। और हालांकि मैजिक पे भी आप इंस्टॉल करा सकते हैं, थोड़ा बहुत मॉडिफाई करा करके आप इसमें एटीएम को इंस्टॉल करा करके और कैश लोडिंग करके आ, कहीं भी किसी भी लोकेशन पे आपको जैसे लगे कि कोई तहसील है या फिर कोई अच्छा खासा मार्केट है, या फिर आपको लगता है कि कहीं भीड़ लगी हुई है, कहीं आज का मार्केट है या फिर कहीं मेला लगा हुआ है, तो इस तरीके से लोकेशन पे आप कभी भी एटीएम को मूव करके लेके जा सकते हैं बाई जो व्हीकल है उसके थ्रू, और उस लोकेशन पे ले जा करके इस गाड़ी को पार्क कर दीजिए। और पार्क करने के बाद आप अपना डोर वोर वगैरह जो भी है एटीएम का जो गेट बनाया हुआ है आपने के, वैन के अंदर में, वो गेट ओपन करके छोड़ दें, कस्टमर खुद ही आएंगे और विड्रॉल करेंगे। तो ये जो होता है इसमें ट्रांजैक्शन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मिलती है और बहुत ही अच्छा होता है मोबाइल एटीएम। इससे आप ये भी कर सकते हैं कि अगर जो बंदा ज़्यादातर एटीएम लगाना चाहता है, जो ज़्यादा मात्रा में एटीएम चलाना चाहते हैं, उनको लगता है कि एटीएम का जो मार्केट है वो थोड़ा मेरा बड़ा हो जाए, तो इसको आप यूज़ करके आप उस एरिया का पता लगा सकते हैं कि कहाँ पे कितना ट्रांजैक्शन है। तो इन केस अगर आपको लगे कि नहीं आ, मुझे एटीएम लगाने से पहले वैन एक पहले स्टार्टअप करता हूँ मैं, और वैन में इंस्टॉल कराएं, और इंस्टॉल कराने के बाद इसका जो कमीशन सिक्योरिटी मनी है वो अभी कंफर्म नहीं हुआ है, बट मेरा अंदाज है कि एक लाख दस हज़ार, बट इससे भी कम होगा क्योंकि ये मोबाइल एटीएम है, तो जाहिर सी बात है कि ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है। तो जैसे आप किसी दुकान में एटीएम लगाना चाहते हैं तो आप पहले मोबाइल एटीएम अगर आपके पास ऑलरेडी है तो आप उस एरिया में ले जा करके उस मोबाइल एटीएम को खड़ी कर दें और कंटिन्यू जो है पंद्रह बीस दिन तक उसका ट्रायल लें। ट्रायल लेने पे आपको ये पता चलेगा कि इस मशीन में कितना ट्रांजेक्शन हो रहा है यहाँ पे, क्या मुझे यहाँ पे एटीएम लगाने में फ़ायदा है या नहीं है। तो उस हिसाब से आपको पता लगेगा कि डेली का ट्रांजेक्शन यहाँ पे कितना है। इनकेस अगर आपको अच्छा ट्रांजेक्शन वहाँ मिलता है तो आप वहाँ पे एक परमानेंट एटीएम लगा दें दुकान में, शॉप में। फिर इस एटीएम को अदर लोकेशन पे चॉइस करें कि मैं इस अदर लोकेशन पे लेकर के जाऊँ और वहाँ पे खड़ी करके ट्रांजेक्शन वहाँ का निकालूं, क्योंकि आपने वो एरिया ऑलरेडी कवर कर लिया, आपको पता है कि मैं आ, जान गया हूँ कि यहाँ पे ट्रांजेक्शन ज़्यादा हो रहा है, तो आपने एक परमानेंट फिक्स एरिया उसमें दुकान ले ली किराए पे और वहाँ पे लगा दिया और ट्रांजेक्शन ज़्यादा होने लग गया। तो आप दूसरा एटीएम अगर बढ़ाना चाहें तो इस तरीके से आप ट्रायल कर करके कर करके हर जगह का ट्रांजेक्शन जहाँ आपको अच्छा ट्रांजेक्शन मिले वहाँ पे एक दुकान फिक्स करके आप एटीएम लगा सकते हैं। और एटीएम की जो मात्रा है आपकी जो भी क्वांटिटी है तीन चार पाँच दस बनाइए। अगर चार एटीएम है आपके पास तो महीने में कम से कम गिरे हाल में कम से कम आपका लाख से डेढ़ लाख रुपए महीना इनकम होना ही होना है और पैसा जैसे का तैसा सेफ पड़ा हुआ है। अब मेरा खास तौर पर बात यह है कि तीन तरीके का एटीएम होता है, ये आपको भी पता है। डेडिकेटेड शॉप होता है, यानी पर्सनल एक शॉप होती है जिसमें आप एटीएम लगा देते हैं और सिर्फ और सिर्फ उसमें एटीएम का ही वर्किंग होता है। और एक होता है shop in shop model. Shop in shop model में अगर आपका ऑलरेडी कोई बिजनेस है या कोई दुकान चला रहे हो तो उस दुकान में एक साइड में थोड़ा सा स्पेस दे करके आप एटीएम भी इंस्टॉल करा सकते हैं और उस एटीएम को आ, चला सकते हैं और अपनी दुकान भी चला सकते हैं, यानी दोनों एक साथ चला सकते हैं। और मोबाइल एटीएम के बारे में मैंने आपको बताया, फोटो भी दिखाया ऊपर में। तो जो प्लान है आ, वो इन्वेस्टमेंट का, जिसमें सिक्योरिटी मनी आपका एक लाख दस हज़ार रुपये है और वर्किंग कैपिटल दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए, चार लाख रुपए, जो भी आप कैश लोडिंग करें वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना लोडिंग करेंगे। और इस तरीके से अगर कम में देखा जाए तो तीन लाख दस हज़ार में सिक्योरिटी मनी पे जो है आप एक एटीएम लगा सकते हैं। और कमीशन से वही रहता है, आपको पता ही है, आठ रुपये दो रुपये। और एटीएम लगवाने की कृपया हमें कॉल करें, ये हमारा मोबाइल नंबर दिया हुआ है। और हमारे पास में जैसे कि जो भी बंदे एटीएम इस टाइम एक हफ्ते के पहले लगवा लेते हैं, हालांकि कंपनी ने तो 22 नवंबर को यूपीएस और बैटरी सारा कुछ बंद कर दिया है, बट यूपी बिहार झारखंड यानी यूपी ईस्ट, बलिया, आजमगढ़, बनारस और लखनऊ तक का एरिया जितना भी कवर करते हैं वो यूपी ईस्ट में आता है। तो यूपी ईस्ट और पूरा झारखंड और पूरा बिहार, अगर इन तीनों स्टेट्स में अगर आपका एटीएम लगाना चाहते हैं और एक हफ्ते के पहले आप मुझसे लगवा लेते हैं एटीएम, तो मैं आपको कंपनी की तरफ से अप्रोच करके यूपीएस दिला दूंगा। इनकेस अगर एक हफ्ते के बाद आएंगे तो मैं यूपीएस नहीं दिला सकता। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। तो कृपया जो भी अगर आपको लगाने का अगर सच में प्लान हो एटीएम, तो डीले ना करें, उसमें देरी ना करें। और यूपीएस मैं आपको दिलाने की गारंटी देता हूँ, मैं यूपीएस दिला दूंगा आपको, बट आपका कॉपरेट होना बहुत ज़रूरी है। एक हफ्ते से पहले आपका अगर एसडी चला जाता है, सिक्योरिटी मनी टाटा के अकाउंट में चला जाता है, तो मैं यूपीएस कमिटमेंट जो मैं करता हूँ मैं करा दूंगा। और बाद में भी कराएंगे तो जाहिर सी बात है कि प्लान बढ़ेगा ही बढ़ेगा, और बढ़ने के बाद भी आपका केबिन वगैरह आप ही को रेडी करना है, यूपीएस बैटरी तब भी आपको लेना है, और कमीशन वही रहेगा आठ रुपये कैश ट्रांजेक्शन पे और दो रुपये नॉन कैश पे। तो इस तरीके से जो हमारी वीडियो थी आज की tata indicash की, यही अपडेट सबसे बड़ा आया था कि मोबाइल एटीएम के थ्रू आप जो है अपने एरिया का ट्रांजेक्शन जो है पता कर सकते हैं, और ये आ, हर आ, इंडिया के हर कोने में आप इसका ट्रायल ले सकते हैं। और जो यूपीएस बैटरी दिलाने वाली बात कही है मैंने, यूपी ईस्ट बिहार झारखंड के लिए कहा है, मैं फिर से बताऊंगा, और किसी के लिए मैंने नहीं कहा है। आप किसी चीज़ दूसरे के लिए अप्रोच नहीं करिएगा। और टाइम पीरियड एक हफ्ता बचा हुआ है, एक हफ्ते पहले अगर आप करा लेते हैं तो ठीक है, नहीं कराते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आज की जो हमारी वीडियो थी वो आ, मोबाइल एटीएम पे ज़्यादा बनी हुई थी, और आ, मैं कोशिश करूंगा कि आपको और भी अच्छी अच्छी वीडियो ला करके दूं। अगली वीडियो जो हमारी रहेगी वो इंडिया वन एटीएम के ऊपर बनेगी, जिसमें प्लान के बारे में मैं बताऊंगा। कई लोग मुझे बार बार कॉल करके पूछते हैं इंडिया वन प्लान के बारे में, तो आज मैं उन्हीं के लिए सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो अगला अपलोड करूंगा। तो हमारे चैनल को देखते रहिए, धन्यवाद। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें ताकि आ, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचने में आसानी रहे अपने वीडियो के माध्यम से। धन्यवाद।